नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं रूपा बुद्धि राजा, मैं हूं Tarot Card reader, vastu expert, numerologist, मैं हूं आपकी स्पिरिचुअल गाइड। आज हम बात करने आए हैं वृषभ राशि वालों के लिए 2021 कैसे रहने वाला है, कैसे रहेंगे आपके व्यापार के हाल, कैसा रहेगा विद्यार्थियों का हाल, कैसे रहेगा ये पति पत्नियों पति पत्नी का साथ इस साल। ये बात जानने के लिए आज हम आए हैं और मैं आप मेरा पूरा वीडियो देखिए और इसमें आपको जानकारी मिलेगी कि वृषभ राशि वालों के लिए कैसे रहने वाला है 2021। लेकिन यदि आपने मेरा चैनल लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। यदि आप मेरी अपॉइंटमेंट चाहते हैं तो आप मुझे इन नंबरों पर कॉल कर सकते हैं अपने लिए जानकारी पाने के लिए। यदि आप जानना चाहते हैं आपके लिए आने वाला साल कैसा रहने वाला है, उसकी जानकारी आपको चाहिए तो भी आप मुझे कॉल कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं वृषभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा साल। यह वर्ष आपको कई मामलों में सफलता प्राप्त कराएगा। व्यापार रोजगार के लिए आपको एफर्टलेस इफेक्ट होंगे, यानी कि मेहनत के बिना ही बहुत सारी चीज़ें आपकी झोली में गिरती हुई मुझे दिखाई देती हैं। इस वर्ष राहु महाराज का वर्ष रहने वाला है और आपकी राशि में भ्रमण कर रहे हैं राहु, अर्थात स्वास्थ्य का पाया इस बार थोड़ा सा कमज़ोर दिखाई देता है। कहीं ना कहीं हेल्थ इश्यूज आपको आ सकते हैं, छोटी मोटी बीमारियां कहीं ना कहीं आपको रह सकती हैं। गुरु और प्लस शनि का नववें भाव में स्थिति भाग्य उन्नति का काम करेगा। भाग्य उन्नति यानी कि आपके भाग्य को बल देगा। आपके जो काम रुके हुए हैं या जो बिजनेस में आपको घाटे पड़ रहे थे या जो बिजनेस अच्छे नहीं चल रहे थे, तो ये दिखाता है कि पैसे आने के रास्ते बनते हुए मुझे दिखाई देते हैं, संभावनाएं बन जाती हैं। बुध धनेश में बैठे हुए हैं, आठवें स्थान पर हैं आपके, तो पैसा आने से पहले ही जाने के रास्ते बन जाएंगे, परंतु पैसा आएगा आपके पास, खर्चा अधिक होगा, वो आप अपनी प्लानिंग से काम करेंगे तो ठीक रहेगा। लेकिन ये भी बहुत खुशी की बात है कि आपके पास पैसा आएगा। इस वर्ष धन की कमी नहीं होगी आपको, आपके सारे काम पूरे होते हुए नजर आते हैं मुझे। इस वर्ष मेहनत जमकर आपको करनी पड़ेगी और उनका फल भी आपको मिलेगा। ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप जितनी मेहनत कर रहे हैं उतना फल आपको मिल रहा है, तो ये इससे अच्छी बात कोई हो नहीं सकती। और सुख शांति इस वर्ष रहेगी। यदि पति पत्नी की बात करें तो इस वर्ष उनके यदि मन मुटाव चल रहे थे या कोई तलाक के इश्यूज चल रहे थे, कुछ झगड़े चल रहे थे, तो तालमेल बैठता हुआ मुझे दिखाई देता है। देवगुरु बृहस्पति इस वर्ष आपकी राशि में नववें स्थान पर विचरण करेंगे तो आय तो बढ़ेगी, प्रमोशन भी कहीं ना कहीं हो सकता है। कहीं ना कहीं आपको जो बॉसेज हैं या जो भी आपके आसपास हैं लोग, वो कहीं ना कहीं आपकी प्रमोशन ज़रूर कराएंगे, कहीं ना कहीं इंक्रीमेंट होगा आपकी आय में, ऐसा मुझे दिखाई देता है। यात्राएं बहुत होंगी, कोई भी खास परिणाम नहीं होगा। आपके बॉस अधिकारी आपके कामों से खुश रहने वाले हैं।
इस वर्ष आपके बड़े-बड़े राजनेताओं, अधिकारियों से संपर्क ज़्यादातर होंगे और आप उनसे अपने जो भी आपके काम है वो निकलवाने, जो निकलवा सकते हैं, और अपने तो आप निकलवाएंगे काम, आप दूसरों के भी काम करवा देंगे, चाहे वो सरकारी काम हो, चाहे वो कोई गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई भी काम ऐसा हो जहां आपकी अप्रोच हो, जहां आपको अपने कई ऐसे काम निकलवाने होते हैं, आप अपने भी निकलवाएंगे और अपने अपनों के भी काम आप निकलवाएंगे। ये तो बहुत अच्छी बात है। इस वर्ष आप बड़े बड़े इस वर्ष आप के जो संपर्क में ज़्यादातर लोग आएंगे वो ज़्यादातर अच्छे लोगों के संपर्क में आप आएंगे। बड़े बड़े लोग जो नामी लोग हैं उनके संपर्क में आप आ सकते हैं। पिता की सेवा पूर्ण भाव से करें, पिता और भाई का आशीर्वाद आप लें। साथ ही साथ अब हालांकि आपकी संपत्ति में बंटवारा या कोई झगड़े जैसे इश्यूज मुझे दिखाई देते हैं, उनका हल होता हुआ नहीं दिखाई देता, लेकिन फिर भी आप अपने पिता का आशीर्वाद ज़रूर लें और अपने भाई के साथ ज़रूर अच्छे संबंध रखें। आप शुक्र प्रधान व्यक्ति हैं और शुक्र आपकी राशि पे दृष्टि है शुक्र की, और शत्रु प्रबल रह सकते हैं, कहीं ना कहीं शत्रु आप पे प्रबल रहेंगे, लेकिन आप उस चीज़ को प्लानिंग से चलें, आप जो आपके शत्रु हैं उनको पहचानें। और व्यापार की बात करते हैं तो व्यापार के लिए अपनी कार्य क्षमता आप भरपूर इस्तेमाल करेंगे। जो आप कर सकते हैं वो आप करेंगे अपने काम को चलाने के लिए, अपनी दुकान को चलाने के लिए, अपनी जॉब के लिए। मेहनत आप एफर्ट अच्छे दिखाते हुए मुझे दिखाई देते हैं। आप अपनी गाड़ी को जितनी मर्जी कठिनाइयाँ हों, जितनी मर्जी परेशानी हो, पटरी पर लेके आते हुए मुझे दिखाई देते हैं। स्टूडेंट्स की बात अगर हम करें तो पढ़ाई की, इस साल आपके लिए जमकर मेहनत करने का योग है। बृहस्पति प्लस शनि की युक्ति के कारण कभी-कभी पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, कहीं ना कभी-कभी ऐसा हो सकता है, लेकिन यदि आप मेडिटेशन करते हैं या गायत्री मंत्र का जाप करते हैं तो आपका फोकस क्लियर होता हुआ मुझे दिखाई देता है और स्टूडेंट्स के लिए सफलता मिल जाएगी आपको यदि आप अपना फोकस क्लियर करते हैं। और ज़्यादातर बात करें तो जो सरकारी नौकरी में हैं या जो पेपर दे रहे हैं, अपने इंटरव्यूज़ दे रहे हैं, उनको भी सफलता मिलती हुई दिखाई देती है। बशर्ता बशर्ते आपकी संपूर्ण निष्ठा होनी चाहिए, समर्पण होना चाहिए, तो आप मन चाहे फल ले सकते हैं। तो वृषभ राशि वालों के उपाय की बात करते हैं। शुक्र के व्रत आप रखें, शुक्र के व्रत अगर आप रखते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। ओम शुक्राय नमः की माला यदि आप जपते हैं इस वर्ष तो आपको लाभ मिलेगा। कुत्तों को दूध आप दे सकते हैं शुक्रवार के दिन। रत्न की बात करें तो ओपल, ओपल रत्न आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, या फिर जरकन, आप अमेरिकन जरकन भी पहन सकते हैं, वो भी आपके लिए शुभ रहने वाला है। तो ये रहा हाल वृषभ राशि वालों के लिए। तो मुझे दीजिए इजाज़त, मैं आपसे फिर मिलूंगी अगली राशि पे। तो तब तक के लिए धन्यवाद।